हेलो एब्रिवन वेलकम टो खिल्प्रिया क्लासिस मैं हूँ प्रियंका खिलेश दिक्षित और हम कर रहे हैं क्लास एथ की चेप्टर नमबर टू लिनियर एक्वेशन से इन वन वेरियेबल की एक्सराइज 2.2 का 6th कोशिन का सोलुशन तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे इस कोशिन की सोलुशन को सो कोशिन में है 3 consecutive integers add up to 51 वट आर इस integers तो देखिए कि 3 consecutive integers हैं consecutive के उनसे integers होंगे जो एक साथ होते हैं जैसे कि 1,2,3 यह एक साथ हैं तो वो जाएंगे हमारे पास consecutive integers जो की आपस में add होंगे अगर तो वो 51 बनाएंगे ठीक है तो suppose कर लिजे कि हमारे पास जो हैं 3 numbers हैं जो consecutive होंगे suppose कर लेते हैं 2 है 3 है और 4 है अब हमें मालूम तो नहीं है कि कौन सा number है so आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे कर रही हूँ suppose कर लिजे कि हम x ले लेते हैं जो second number होगा वो क्या हो जाएगा x plus 1 यानि कि अगर वो 3 होगा तो 2 plus 1 होगा ठीक है और फिर जो next number होगा third number वो क्या होगा x plus 2 यानि कि जो x होगा उससे 2 number ज्यादा यानि कि 2 plus 2 equal to 4 तो इस तरह हमारे पास equation आएगी जब इसको हम add करते हैं तो हमारे पास जो answer आ रहा है वो है 51 according to the question तो चलिए अब हम start करते हैं हमारे solution को यह आपके समझाने के लिए था कि कैसे 3 consecutive numbers हैं उनकी equation मनेंगी तो हमारे पास जो number आएंगे वो आएंगे x x plus 1 और x plus 2 is equal to 51 अब हम इसमें क्या करेंगे यह 3x जो हैं इनको आपस में add कर देंगे तो we get 3x और यहां से 1 और 2 add हो जाएंगे तो हमें मिल जाएगा 3 so equal to 51 अब हम इस 3 को right hand side ले जाएंगे तो यहां आजाएगा हमारे पास 51 minus 3 so we have x is equal to यहां पर हमारे पास आजाएगा 48 और यह 3 चला जाएगा denominator में तो हमारे पास value आजाएगी x की 16 यानि कि जो हमारा first number है वो कौन सा होगा 16 तो हमारा जो second number था वो क्या होगा x plus 1 यानि कि 16 plus 1 वो आजाएगा 17 और जो हमारा x plus 2 यानि कि जो हमारा third number है वो होगा 16 plus 2 that is 18 अब आप यहां देख रहे हैं न 16, 17, 18 जो है यह 3 consecutive numbers है और जब हम इन 3 को add करेंगे तो उसका sum जो है equal to 51 आएगा तो यह हमारे पास required 3 numbers है so I hope आप लोग को यह solution जो है clear होगा और अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को subscribe करें वीडियो को friends के साथ share करें like and comment करें अखिल प्रिया classes on instagram भी follow कर सकते हैं आप मुझे thank you so much for watching this video